और आज धीरे धीरे हम लोग अप्लाइड की तरफ बढ़ेंगे आगे। और जो भी बच्चे आज फर्स्ट डे देख रहे हैं, चिंता करने की बात नहीं, मेरा हर क्लास अपने आप में एक अनूठा क्लास होता है। तो आज अगर आप फर्स्ट डे भी आए हैं ना, तो आपको चिंता करने वाली कोई बात नहीं, don't you have to bother, आपको कोई चिंता नहीं करना है। और जब भी क्लास मेरा जब आएगा, जो भी क्लास में लेता हूँ, स्टार्ट करता हूँ मैं स्टार्टिंग से ही, तो आपको प्रॉब्लम नहीं होता। तो सबसे पहले आप देखें, Dharmendra Sir को आप देख पा रहे हैं, सारे बच्चे को गुड इवनिंग, बहुत सुंदर। और इस तरह से आप धीरे धीरे आ, आ जाइए। और आज से हम लोग Simple Present Tense चल रहा था, और Simple Present Tense का थोड़ा सा अप्लाइड पार्ट करेंगे हम लोग आज। और धीरे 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 एक क्लाइमेक्स तरफ चलेंगे। लाइव क्लास में हमने 10 दिन का आपसे टाइम मांगा कि just you give me 10 days time, I will give you the concept of English, है ना। 10 दिन का समय जब दोगे आप, तो आपको अंग्रेजी का वो कॉन्सेप्ट मैं दूंगा जिसके थ्रू आप अंग्रेजी में स्पीकिंग, अंग्रेजी में राइटिंग और अंग्रेजी का वो बेसिक ग्रामर और वो क्वेश्चन सोल्व करने के लिए क्या मेथड होना चाहिए, कॉमन एरर आज ही करवाऊंगा मैं। तो कॉमन एरर का कैसे कॉन्सेप्ट सोल्व करें, इससे कैसे स्पीकिंग करें, आज का क्लास खास इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज का क्लास आपको पता नहीं कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जो कि आपके दिमाग को अलग से हिला देगा। आप कहीं भी कुछ भी करते हो उससे कोई मतलब नहीं है। आज का एक क्लास आपका दिमाग और आपके सोचने का जो तरीका होगा उसको इम्पैक्ट करेगा। यानी आज के क्लास में हम लोग करने क्या जा रहे हैं सर, आज मैं पढ़ाने जा रहा हूं रोल ऑफ auxiliary verb. क्या पढ़ा रहा हूं आज क्लास में? आज का जो क्लास आपका होगा उस क्लास में पढ़ाने जा रहा हूं आपको, जिसका नाम है role of auxiliary verb. Role of auxiliary verb. अब सबसे पहले इस बात को जानें कि रोल ऑफ auxiliary verb क्या होता है, है ना बच्चा। रोल ऑफ auxiliary verb, ठीक है। रोल ऑफ auxiliary verb बहुत बड़ा टॉपिक है और इसमें बहुत सारे कॉन्सेप्ट छिपे पड़े हैं। ये रोल ऑफ जो auxiliary verb है ये बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है, बात समझ पा रहे हो, बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है। और इस कॉन्सेप्ट में जो आप देखोगे तो इस बड़े कॉन्सेप्ट में जो है रोल ऑफ auxiliary verb बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है। और इस कॉन्सेप्ट में जब आप देखोगे तो इस कॉन्सेप्ट में आकर के auxiliary verb के रोल में जब आप जाओगे तो आपको देखिए मैं स्पष्ट लिख दे रहा हूं रोल ऑफ auxiliary verb, ठीक है बेटा।
यहाँ देखिए अब स्पष्ट हो क्लियर हो गया। तो रोल ऑफ ऑक्सिलरी वर्ब, अब ऑक्सिलरी वर्ब का मैं सिखा रहा हूं आपको रोल। देखिए अब ऑक्सिलरी verb kya hai वो जानिए। सबसे पहले दो कॉन्सेप्ट आपको लेना है, एक रोल ऑफ ऑक्सिलरी वर्ब और एक रोल ऑफ Main verb। अगर कोई व्यक्ति आपसे पूछे, एक ओरल एग्जाम्पल मैं दे रहा हूं आपको कि जैसे कोई व्यक्ति आपसे पूछता है कि बताओ ऑक्सिलरी वर्ब और Main verb में क्या अंतर है, मैं आज बड़े आराम से पढ़ा रहा हूँ क्योंकि बहुत मेजर टॉपिक पढ़ाना है आपको, और ये टॉपिक अगर सीख गए तो अंग्रेजी में आपके सामने कोई खड़ा होने में डरेगा और आपके अंदर इतनी पावर और कैलिबर आ जाएगा कि आप किसी के सामने आंख से आंख मिलाकर बात कर सकते हैं, कितना ही बड़ा अंग्रेजी का विद्वान क्यों ना हो। क्योंकि आज के रोल ऑफ ऑक्सिलरी वर्ब अगर जान गए तो सबसे पहले ये जानते हैं कि रोल ऑफ ऑक्सिलरी वर्ब और रोल ऑफ Main verb में अंतर क्या है। यानी if someone asked you what is the difference between the auxiliary verb and main verb, इन दोनों में क्या अंतर है, ऑक्सिलरी वर्ब और Main verb में क्या अंतर है। मैं आपसे बात करूं Main verb की बात करूं तो एक व्यवहारिक ज्ञान देता हूं। आपके घर में एक नौकर है और आप एक मालिक हो, एक मालिक एक नौकर। अब ध्यान दो कि अगर नौकर घर में है, मालिक भी है, तो वैल्यू ज्यादा किसका होगा? मालिक का, ऑफ कोर्स। नौकर का वैल्यू कम, यानी मालिक भी नौकर भी दोनों व्यक्ति मौजूद है तो मालिक का वैल्यू ज्यादा है। यानी मालिक क्या हुआ? मेन काम कर रहा है, यानी जो मेन काम करता है वही Main verb होता है। यानी सेंटेंस में यदि सब्जेक्ट हो और सब्जेक्ट के बाद अगर वर्ब हो तो ये हंड्रेड परसेंट Main verb होगा। ध्यान दीजिए क्या होगा? Main verb होगा, इसके बाद अदर वर्ड आएगा। अगर सब्जेक्ट हो, इसके बाद कोई वर्ब हो, इसके बाद फिर से कोई वर्ब हो, तो ये सौ परसेंट ऑक्सिलरी वर्ब या helping verb इसी को कहते हैं हम लोग। ये डिटेल पढ़ाऊंगा जस्ट अभी, तो एक एग्जांपल दे रहा हूं। तो यानी कि सेंटेंस में अगर Main verb हो, क्या हो? Main verb हो, और उसके पहले कोई वर्ब हो तो उस वर्ब को हम helping verb के नाम से जानते हैं, उसी को ऑक्सिलरी वर्ब भी कहते हैं। यानी कि मालिक और नौकर दोनों मौजूद हो, मालिक और नौकर दोनों मौजूद हो, तो उसे हम उस ऑक्सिलरी वर्ब को हम helping verb की संज्ञा सब हम लिखवाऊंगा अभी जस्ट। और यदि सेंटेंस में एक ही वर्ब हो, एक ही वर्ब हो, चाहे यहाँ पे ये वाला हो चाहे ये वाला हो, कोई एक ही वर्ब हो, तो वह ऑक्सिलरी वर्ब ही Main verb बन जाता है। और Main verb तो Main verb है ही, यानी किसी सेंटेंस में दो Main verb संभव नहीं है। एक घर में दो मालिक नहीं, एक घर में एक ही मालिक, लेकिन नौकर एक से ज्यादा हो सकता है। बात समझ पा रहे हो? इतना व्यवहारिक ज्ञान दे रहा हूं कि आप किसी से बोलोगे तो आपकी, आपकी पर्सनालिटी बन जाएगी। एक सेंटेंस में एक ही Main verb होगा, लेकिन एक सेंटेंस में एक से ज्यादा helping verb हो सकता है, एक से ज्यादा ऑक्सिलरी वर्ब हो सकता है। यानी एक घर में एक ही मालिक होगा लेकिन नौकर एक से ज्यादा हो सकते हैं। बात समझ पा रहे हो? यानी कि ऑक्सिलरी वर्ब की संख्या एक से ज्यादा एक सेंटेंस में हो सकता है। कहो सर कैसे? अब मैं दिखाता हूं करके, पहले पहले मैं सिखा दूं, उसके बाद मैं आगे, आगे डिटेल पढ़ाऊंगा। ये सब कंप्लीट। जैसे हमने सेंटेंस बोला कि I have been living in Delhi since 2010। अब देखो यहाँ पे, अब देखो हैव भी हो गया helping verb, बीन भी हो गया helping verb और लिविंग हो गया Main verb. हमने क्या कहा, किसी सेंटेंस में एक ही Main verb होता है लेकिन auxiliary verb दो होता है। जो auxiliary verb होता है वो मीनिंगलेस होता है। यहाँ पे have been का कोई मतलब नहीं है, यहाँ पे लिविंग का मतलब है। I have been living in Delhi, मैं दिल्ली में रह रहा हूँ 2010 से, तो ये have been का कोई मतलब नहीं, नहीं, यानी कि जो auxiliary verb होता है वो मीनिंगलेस होता है। समझिए दो बात, क्योंकि जो बात मैं आपसे बोल रहा हूं उसको आप राइट डाउन कर लीजिए। यानी auxiliary verb बड़े आराम से और शांति से क्यों बोल रहा हूं पता है, क्योंकि मैं चाह रहा हूं कि आपके दिमाग तक जाए। auxiliary verb टोटल होते कितने हैं, 24। ये 24 जब, जब इसका नाम auxiliary verb होगा, helping verb होगा, तो ये मीनिंगलेस होगा। ये क्या होगा, मीनिंगलेस, इसका अपना कोई मीनिंग नहीं होगा। लेकिन वही auxiliary verb अगर Main verb बनता है तो वह काम करेगा Main verb का और वो मीनिंगफुल हो जाएगा। जैसे हमें कहा I have been living, तो यहाँ पे लिविंग का काम, लिविंग जो है वो Main verb काम कर रहा है, बाकी मीनिंगलेस है। अगर इसी सेंटेंस में, अगर इसी वाक्य में, अगर इसी वाक्य में ऐसे कर दूं, ध्यान दीजिएगा, अगर इसी वाक्य में ऐसे कर दूं, ध्यान दीजिए बच्चे, अगर इसी वाक्य में मैं ऐसे कर दूं, देखते रहिए एक और सेंटेंस को, इसी वाक्य में ऐसे कर दूं कि जो है, यहाँ बोर्ड पे ध्यान दीजिए, इस सेंटेंस में कर दूं कि I have been there, तो I have been there कर दूं, देखिए गौर से, I have been there कर दूं तो आपके लिए क्या बन जाएगा ये, I have been there, तो यह सेंटेंस आपके लिए क्या बन गया, देख रहे हो, I have been, तो यहाँ पे आई हो गया सब्जेक्ट, बीन helping verb, देख पा रहे हो, यहाँ जो है आई हो गया सब्जेक्ट, हैव हो गया helping verb और बीन हो गया Main verb. तो मेरे कहने का सेंस है किसी भी सेंटेंस में Main verb हमेशा एक ही होगा, डबल नहीं हो सकता। यह बीन का मतलब हो, होगा गया, मैं वहां गया था या हो आया था। तो कहने का मेरा सेंस है बच्चे कि अब मैं आपको सिखा रहा हूं रोल ऑफ auxiliary verb, इसको आप समझने का प्रयास करिए। ये बहुत बड़ा क्लास होने वाला आज आपकी क्लास, तो आज का क्लास एक तूफानी क्लास होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं, और वो है रोल ऑफ auxiliary verb. अब तक मैं आपके दिमाग में डाल रहा था, अब I hope आपको समझ में आ गया होगा। हेडिंग बना लीजिए, अगर कॉपी कलम लेकर के आया हो तो बनाइए heading role of auxiliary verb, और इसमें डिटेल चलने का प्रयास करते हैं। अब आपको थोड़ा सा आइडिया मिल गया कि हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं, इसको डिटेल कैसे पढ़ते हैं। यानी आज का क्लास सर्वश्रेष्ठ क्लास होगा, टाइम एंड टेंस का अगला चरण है। क्योंकि जब तक आपको auxiliary verb का रोल नहीं पता है तो टाइम एंड टेंस की दुनिया समझ में कैसे आएगा मेरे दोस्त। तो टाइम एंड टेंस क्या होता है इसको समझने के लिए रोल ऑफ auxiliary verb हम लोग काम कर रहे हैं। और अब हम लोग का टेंस चल रहा है Simple Present Tense. याद करो, अगर पहला क्लास आपने नहीं किया है तो आप इसका पहला, दूसरा, तीसरा क्लास देख लेना, डे 1, डे 2, डे 3। आपको सर डे 1 नहीं मिलता, इसके जस्ट पहले उसके जस्ट पहले, उसके जस्ट पहले, जो लगातार मैं लाइव दे रहा हूं, ये लगातार लाइव टेंस का चल रहा है और Simple Present Tense का। कल मैं थंबनेल बनवा दूंगा सबका, और Simple Present Tense का ही चल रहा है। ये सारे टेंस आप लगातार देख लीजिए, आपका टेंस का टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। उसी टेंस में पढ़ाया था रोल ऑफ ऑक्सिलरी वर्ब, उसी को हेडिंग डाल लो, इसको मैं पढ़ाना शुरू कर रहा हूं, आप हेडिंग डाल लो, पढ़ाना शुरू कर रहा हूं। देखिए बोर्ड पे सबसे पहले रोल ऑफ ऑक्सिलरी वर्ब में कुछ बढ़िया से पॉइंट लिख रहा हूं मैं आपके लिए। V one, V two, V three, V four, V five. फटाफट ध्यान दिए सब लोग, ठीक है बेटा। ये चार्ट याद रखिए फटाफट, थोड़ा सा चार्ट गड़बड़ हो गया, फिर से लिखता हूं इसको। यहां सबसे पहले लिखेंगे verb to be, verb to be, दूसरा बनेगा हम लोगों का वर्ब टू डू। आप भी मेरे साथ कॉपी करते रहें फटाफट, ये क्लास बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है, एकदम बिल्कुल लाइव के जैसा पढ़ा रहा हूं। वर्ब टू डू, देख रहे हो वर्ब को क्या लिख देता है, वर्ब टू डू। जल्दी से फटाफट आप, आप लोग लिखते रहिए। Verb to do, verb to have, verb to have, ठीक है बेटा। Verb to need, verb to need, ठीक है। वर्ब टू डेयर, ठीक है। वर्ब टू विल, ये देखिए हो गया। अब ये टोटल छह को हमने ऐसे बॉक्स बना दिया, देखिए फटाफट एक टोटल ऑक्सिलरी वर्ब का लिस्ट दे रहा हूं आपको। V one, V two, V three, V four and V five. फटाफट देखिए और से। अब देखिए वर्ब टू बी, आराम से स्लो पढ़ रहे हैं ना। Verb to be, V one, V two, V three, V four, V five. हमने आपको बेसिक क्लास में वर्ब क्लास दिया होगा, इसके दो क्लास पीछे जाओगे, दो दिन पहले जो पढ़ाया हूं उसमें V one, V two, V three, V four क्या पढ़ाया था कि वी वन जिस दिन टाइम एंड टेंस शुरू किया था ना, उस दिन हमने वी वन, वी टू क्या पढ़ाया था कि वी वन को हम लोग प्रेजेंट बोलते हैं, वी टू को पास्ट बोलते हैं, वी थ्री को परफेक्ट बोलते हैं, वी फोर को कॉन्टिन्यूस बोलते हैं, वी फाइव को फिर से प्रेजेंट बोलते हैं। वी वन का मतलब बी किसको कहते हैं, तो एम और आर। टू डू में डू, हैव, मैं साफ सब लिख रहा हूं आपके लिए, और कहिए तो मैं पेन और चेंज करता हूं और बेहतरीन लिखता हूं आपके लिए। हैव, नीड के लिए नीड, डेयर और विल। ध्यान दीजिए विल यहाँ पे मॉडल नहीं है, विल यहाँ पे क्या है, ऑक्सिलरी वर्ब और मेन संज्ञा है। यहाँ हो गया वी वन। वी टू में देखिए was, were, did, had, needed, dared. और ध्यान दीजिए बेटा, विल का वुड नहीं करना, विल का विल्ड। यहाँ पे विल वो मॉडल्स नहीं है कि विल का वुड, शैल का शुड, कैन का कुड, मे का माइट, नहीं। यहाँ विल का विल्ड करना है, क्योंकि विल को हमने वर्ब लिया है, वी वन लिया है। जब वी वन लेंगे तो विल का भी नहीं, तो I am willing to meet you, तो विलिंग मतलब वी फोर हो गया। यहाँ देखिए फटाफट वाज वेयर, यहाँ बोलेंगे हम बीन, डू डिड का डन, हैड का हैड, नीडेड, डेयर्ड और यहाँ भी बिल्ड। यहाँ देखिए बीन का बीइंग, डूइंग, जब बिल्कुल नया कंसेप्ट होगा आपके लिए, हैविंग, नीडिंग, डेयरिंग और विलिंग। वी फाइव की बात करें, is, does, has, needs, dares, wills, यह चीज हमने लिख दिया। अब इस चीज को आप कॉपी कर लें, आपके लिए हेल्पफुल होगा। मैं इसका कलर देख लेता हूं। देखो वी वन जो आया वो यहां से यहां तक आया, verb to do, verb to have, verb to need, verb to dare, verb to will. ठीक बेटा, लाइन और अच्छा खींच लेता हूं। देखिए यहाँ पे ये हो गया, ये हो गया और ये, यस, ठीक है बालक। अब यहां देखा आपने वह we one में ए। अब जरा सा गौर फरमाइए, मेरी तरफ नजरें टिकाए रखो, ध्यान कहाँ है, यहां देखो, इसको स्क्रीनशॉट लिया, ले लिया। अब इसको बारीक अगर कॉपी में लिखना चाहो तो लिख लो, you take time, लिख लिया इसको। अब चूंकि मैं पढ़ा रहा हूं, हमने पढ़ाया है, यूट्यूब पे वीडियो नहीं पढ़ा रहा, सीधा लाइव आंख से आंख मिला करके पढ़ा रहा हूं सीधा मैं। ये कोई ऐसा वीडियो नहीं कि जैसे चार दिन पहले जब कंप्लीट फेस टू फेस आपको मैं देख पा रहा हूं, आप पढ़ पा रहे हो, अब उस तरह से पढ़ पा रहे हो तो समझने का प्रयास करो। अब सबसे पहला डबल काम, ये we one का मतलब मेन वर्ब क्या है, ऑक्सिलरी वर्ब, जल्दी बोलो मेरे बेटा। ये जो we one है मेन वर्ब क्या ऑक्सिलरी वर्ब, क्या कहा, मेन वर्ब। अब देखो कि मेन वर्ब है लेकिन हमने अंदर में क्या लिखा, ऑक्सिलरी वर्ब। अंदर क्या लिखा, ऑक्सिलरी helping verb. अब जरा गौर से दो तीन पॉइंट लिखना है जो आपको समझना है कि all these auxiliary verbs are used, all these auxiliary verbs are used as an auxiliary verb as well as main verb. यानी all these auxiliary verbs are used as an auxiliary verb as well as main verb. यानी कि सारे auxiliary verb ka prayog auxiliary verb के साथ साथ main verb के जैसा भी किया जा सकता है। ये पॉइंट लिखा, सारे, देखो मैं हिंदी भी बोल रहा हूं, अंग्रेजी बोल रहा हूं, सारे ऑक्सिलरी वर्ब ka prayog ऑक्सिलरी वर्ब के साथ साथ मेन वर्ब के जैसा भी किया जा सकता है। ये जितना भी हमने लिखा ना, ये पढ़ा रहा हूं, ये सारे का प्रयोग ऑक्सिलरी वर्ब के साथ साथ मेन वर्ब के जैसा भी किया जा सकता है। बात भेजे में गया ना। अब एक बात समझ में आया सर कि सबका प्रयोग ऑक्सिलरी वर्ब के साथ साथ मेन वर्ब के जैसा भी किया जा सकता है। इसको मैं जस्ट आपको छुपाता हूं, लिख लिया। अब दो पॉइंट और समझाना है, इसका नाम है ऑक्सिलरी वर्ब मेन वर्ब। अब देखो गौर से, मैं बार बार इसको लाऊंगा छुपाऊंगा। अब देखो बोर्ड पे हमने कहा कि सब्जेक्ट प्लस, मैं ब्लैक पेन ले लेता हूं ताकि आपको समझने में दिक्कत ना हो। देखिए बोर्ड पे हमने कहा बेटा कि सब्जेक्ट प्लस we one या V five plus other word. पहले जो सिखा रहा हूं वो सीखने का प्रयास करो मेरे बाबू। Subject plus V one V five plus other word बोलो, Simple Present Tense का है कि नहीं है? अरे Simple Present Tense का है ना जी, कल पढ़ाया था ना, कल नहीं आया था लाइव सर, कोई बात नहीं, परसों आया था ना, तो ये चीज पढ़ाया था ना आपको, तो ये सिंपल प्रेजेंट का है। अब जरा इसको नजर टिकाए रखो, यहाँ पे देखो वापिस, अब देखो कि यहाँ पे am are do have need dare will, ये बोलो वी वन में है कि नहीं है? ये टोटल यहां से लेकर के यहां तक ये वी वन में है कि नहीं? तो बोलो वी वन का मतलब प्रेजेंट हुआ कि नहीं? यहां देखो वी, वी फाइव में देखो कि ये is, does, has, needed, dare सब में इस एस लगा ही नहीं लगा। बोलो ये सब का सब प्रेजेंट हुआ कि नहीं? यानी वी वन वी फाइव का मतलब हुआ कि these all words, these all words are used in simple present tense, these all words are used in simple past tense, these all words are used in perfect tense, these all words are used in continuous tense. चाहे वो continuous कोई वाला हो, मेरी बात आप तक पहुंच रही है ना? कम्युनिकेशन गैप नहीं ना है जी, मेरी बात जो बोल रहा हूं वो पहुंच रहा है दिमाग में सीधा, यहां से जो निकल रहा है सीधा दिमाग में जा रहा है। बहुत सुंदर। अब देखा एक बात समझ में आ गया कि ये we one we five में प्रेजेंट टेंस होता है, इसका मतलब, इसका मतलब क्या है सर? देखो बोर्ड पे क्या है इसका मतलब, मैं कहना क्या चाहता हूं, एक पॉइंट लिख लो, मैं स्ट्रक्चर में लिख रहा हूं, तुम इसको लैंग्वेज में लिख लो। कैसे सर? देखो क्या बोल रहा हूं, यदि ऑक्सिलरी वर्ब के बाद, देखो ना बात, यदि ऑक्सिलरी वर्ब के बाद Main verb ka prayog किया जाए, देखो ऑक्सिलरी वर्ब के बाद Main verb ka prayog किया जाए, समझो यदि ऑक्सिलरी वर्ब के बाद लिख लो बेटा, यदि ऑक्सिलरी वर्ब के बाद Main verb ka prayog किया जाए तो यह ऑक्सिलरी वर्ब को हम helping verb के नाम से जानते हैं। यदि ऑक्सिलरी वर्ब के बाद Main verb ka prayog किया जाए तो इस ऑक्सिलरी वर्ब को नामकरण क्या चेंज करेंगे हम? Helping verb. हेल्प करने के लिए आया है। जैसे सर अभी जैसे दिखाता हूं, हमने कहा he has done his work, he has done his work. अब देखो ही तुम्हारा सब्जेक्ट, हैज डन, बोलो डन तुम्हारा we three, बोलो यदि ऑक्सिलरी वर्ब के बाद Main verb ka prayog किया जाए तो इस ऑक्सिलरी वर्ब का नाम क्या होगा? बोलते रहो, पढ़ने का मतलब बोलना, तुम्हारी आवाज मेरे तक पहुंचना चाहिए, दिल्ली तक पहुंचना चाहिए, तुम्हारी गूंज पहुंचनी चाहिए। पढ़ने का मतलब बिल्कुल स्वतंत्र होकर के मेरे साथ खो जाओ, भूल जाओ इस दुनिया को, मेरे में तुम खो जाओ, तेरे में मैं खो जाऊं, तभी आपको पढ़ने का आनंद अलग आएगा, तभी मजा आएगा पढ़ने का, है ना। बहुत बढ़िया, कमेंट करने में तो खूब आनंद आ रहा है तुम लोगों को, बहुत मजा आ रहा है कमेंट करने में, बहुत बढ़िया। <laughs> सारे बच्चे ना बड़े आनंददायक, सारे बच्चे आनंद बहुत लेते हैं। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया। आनंद कुमार, समझ में आ रहा है बेटा, बहुत सुंदर। अंजू गुज्जर, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तुम लोग स्पोकन पे जाता है जी शाम को सात बजे, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर, ठीक है, ठीक है, गुड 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 गुड, ठीक है। स्पोकन बनाऊंगा वीडियो भी, थोड़ा टाइम मिलेगा तो, ठीक है बेटा, चलो बहुत बढ़िया।
अब देखिए तो he has done his work, तो बोलो हमने क्या कहा, यदि ऑक्सिलरी वर्ब के बाद Main Verb ka prayog किया जाए तो वह ऑक्सिलरी वर्ब helping verb कहलाता है। ये बात समझ में आया आप सबों को, आई होप समझ। तो बोलो यहाँ पे हैज मीनिंगलेस है कि नहीं बाबू, बोलो जल्दी। यहाँ पर ही हैज डन, बोलो हैज का मतलब हो रहा है कि वह रखता है, कर दिया, ऐसा नहीं ना है जी। वह डन हिज वर्क, उसने अपना काम किया है। बोलो हैज से कोई मतलब है, इसीलिए इस हैज को कहते हैं मीनिंगलेस। यदि ऑक्सिलरी वर्ब के बाद Main Verb ka prayog हो तो वह ऑक्सिलरी वर्ब helping verb कहलाता है। फिर से बोल दे रहा हूं, यदि ऑक्सिलरी वर्ब के बाद Main Verb ka prayog हो तो वह ऑक्सिलरी वर्ब helping verb कहलाता है। समझ में आया कि नहीं आया? आगे बढ़ो, कॉन्सेप्ट नंबर टू पे आ जाओ। यहां समझ में आ गया। कॉन्सेप्ट टू कहता बेटा, चाहो तो लिख लो, यदि ऑक्सिलरी वर्ब के बाद, यदि ऑक्सिलरी वर्ब के बाद Main Verb ka prayog ना हो, यदि ऑक्सिलरी वर्ब के बाद Main Verb ka prayog, और साफ लिखता हूं बढ़िया से, यदि ऑक्सिलरी वर्ब के बाद Main Verb ka prayog ना हो, काट दिया हम, नहीं हो, नहीं हो, तो हो क्या, यदि ऑक्सिलरी वर्ब के बाद Main Verb ka prayog ना करके नाउन या अदर वर्ड, नाउन या अदर वर्ड या एडजेक्टिव या कुछ भी आ जाए तो इसको ये राइट हो जाएगा, और इस ऑक्सिलरी वर्ब को राज की बात Main Verb की संज्ञा दी जाती है। देखो वही ऑक्सिलरी वर्ब Main Verb बन जाएगा भाई। ये कैसा कॉन्सेप्ट है सर, आज तक तो नहीं पढ़ा भाई, सब किताब में मिलेगा, तुम कहां ढूंढ रहे हो? ये सब किताब किताब नहीं है, ये मास्टर मास्टर से ऊपर की चीज है, ये कॉन्सेप्ट है, अंग्रेजी का जड़ है। लोग कॉन्सेप्ट बोलते हैं, मैं कॉन्सेप्ट पढ़ाता हूं। लोग चिल्लाएंगे, मैं दिमाग में डाल दूंगा सीधा। यहाँ यूट्यूब है भाई, पढ़ा रहा हूं सीधा। हमने कहा बेटा कि यदि ऑक्सिलरी वर्ब के बाद नाउन या अदर वर्ड का प्रयोग हो तो वह ऑक्सिलरी वर्ब Main Verb कहलाता है। बच्चा बोलता है कि सर अंग्रेजी बोलने नहीं आता, सर अंग्रेजी हमको लिखना नहीं आता, सर अंग्रेजी में क्वेश्चन नहीं बनता। मैं कहता हूं बनेगा तो कैसे बनेगा, आपके पास रूट नहीं है, फ्रूट की चिंता कर रहे हो। अरे भाई फ्रूट मिलेगा, तुम रूट पे पानी दो, रूट पे काम करो, रूट मिलेगा तो फ्रूट भी मिल जाएगा। हम लोग अक्सर जल्दी में रिजल्ट चाहते हैं, प्रयास करना नहीं चाहते, तुरंत चाहते हैं कि आज पढ़ा कल से बकबक, आज पढ़ा कल से क्वेश्चन सोल्व, आज पढ़ा कल से एसएससी इंस्पेक्टर, आज पढ़ा कल से वो। नहीं बच्चे, आपको सतत, अगर आपको एसएससी निकालना है, तो आपको छह महीने तक प्रैक्टिस, छह महीने तक काम करना पड़ेगा सीरियस रूप से। अगर सीरियस नहीं है तो साल दो साल लग सकता है। अगर आप यूपीएससी की तैयारी करते हैं और सीरियस हैं, सब कुछ के लिए एलिजिबल हैं, तो कम से कम साल से दो साल, और अगर सीरियस नहीं है तो चार से पाँच साल, छः सात साल लगे रहो, अब उसमें भी हुआ चाहे नहीं भी होता है। तो मुद्दा यह है कि आप कितने सीरियस हैं। और ये तो लैंग्वेज है, ये लैंग्वेज जन्म जन्मांतर से चलता रहता है, चलता रहता है, चलता रहता है। ये एक सतत ऑन गोइंग प्रोसेस है, चलता आ रहा है, चलता जाएगा आगे तक, तब जाके हम लोग सीखते हैं, तब जाके बेहतरीन काम होता है और हम लोग बेहतर काम कर पाते हैं। ठीक है, तो फिर सुन लो, हमने कहा यदि ऑक्सिलरी वर्ब के बाद Main Verb ka prayog ना हो, यदि ऑक्सिलरी वर्ब के बाद Main Verb ka prayog ना हो बल्कि नाउन या अदर वर्ड या एडजेक्टिव का प्रयोग हो, तो वह ऑक्सिलरी वर्ब Main Verb कहलाता है। इसको मैं एग्जाम्पल से प्रूफ करता हूं, तब आपको समझ में बेहतर आएगा। देखिए बोर्ड पे हमने कहा बेटा कि सब्जेक्ट प्लस सब्जेक्ट छोड़ो, एग्जाम्पल दे रहा हूं, हमने एग्जाम्पल दिया हमने कि ही, यहां भी लिखा हमने हैज, यहां भी लिखा हैज, राइट। अब हमने कहा he has, he has gone there, और यहां लिखा he has a car, he has a car. अब देखिए बोर्ड पे दोनों जगह पे हैज है, फटाफट देखना यहाँ पे he has a car, he has gone there, दोनों से दिख रहा है आप सबको। अब यहाँ पे देखिए, मैं जब बोर्ड पे आपको नजरें टिक, यहाँ एग्जाम्पल सेम है, मैं आपको जरा नजरें टिकवा दूं कि कहाँ पे आपको देखना है। देखिए अब देखिए हैज यहाँ सबको दिख रहा है सारे बच्चों को, यहाँ पे हैज सबको दिख रहा है बेटा, यहाँ पे देखिए हैज क्या है, वी फाइव। और देखो बी का मतलब होता है होना, ध्यान दीजिए, बी का मतलब होना, डू का मतलब करना, हैव का मतलब रखना, नीड का मतलब जरूरत, और डेयर का मतलब साहस, और विल का मतलब इच्छा। ठीक है, तो ये सारे वर्ड होने का बोध कराएगा। डू मतलब करने का, है मतलब रखने का। अब बताइए यहाँ पे हैज वी फाइव में है कि नहीं है हैज, यानी कि Main Verb हो गया, किस आ गया बेटा, Main Verb. अच्छा वापिस आइए, अब देखिए example, he has gone there, he has gone there. अब देखिए गॉन वी थ्री है कि नहीं है। अब बताओ कि ये वाला हैज मीनिंगलेस हुआ कि नहीं हुआ, तो मीनिंगलेस हुआ तो इसका नाम हो गया helping verb, ये वी फाइव नहीं है। लेकिन यदि ऑक्सिलरी वर्ब के बाद नाउन का प्रयोग हो, देखो नाउन है कि नहीं है, ये आर्टिकल लिया है, तो बोलो वह रखता है ये कार, उसके पास, इसका मतलब हुआ पास, इसका हिंदी हुआ रखना। तो आप बताओ ये Main Verb हुआ कि नहीं हुआ, वही हैज है helping verb, वही हैज है Main Verb. जड़ समझ में आ रहा है? अंग्रेजी में उलझो मत, एक ही सेंटेंस है जे। अब लोग पूछो कि ही हैज अ कार किस टेंस का, तो यहाँ पे काम हो गया वी फाइव, ये है वी थ्री और ये हुआ helping verb. तो ये जब वी फाइव हुआ तो ये हुआ प्रेजेंट टेंस, और ये जब गॉन हुआ तो हो गया परफेक्ट टेंस। तो क्यों मैं सिंपल प्रेजेंट में तातेती नहीं पढ़ाता, अब समझ में आया? क्योंकि मेरे पास एक कार है, तातेती कहां से लाऊं, कहां से तातेती लाऊं? ये तातेती नहीं है बेटा, ये तातेती नहीं है।
मेरे पास एक कार है, किस टेंस में भाई? प्रेजेंट टेंस में, आई हैव अ कार। मेरे पास एक कलम है, I have a pen, present tense का है। अब प्रेजेंट टेंस में तुम ताते ती रट्टा मारे हो भाई, रट्टा मारने से क्या काम चलेगा? तुमने रट्टा मार लिया I have a car, present tense में कैसे हो गया भाई? क्यों? इसलिए हुआ कि हैव वहां पे वी वन है, तो वी वन और वी फाइव प्रेजेंट टेंस में होता है। अब लोग बोल देगा परफेक्ट टेंस, बस में आ रहा है। अब यहाँ पे समझिए, तो वर्ब यहाँ पे टू हैव था, टू हैव मत रखना होता है। तो अब यहाँ समझ समझ बात, अब देखिए थोड़ा सा और समझिए बढ़िया से। अब इसको मिटा रहा हूं मैं, एग्जाम्पल और समझने का प्रयास कर रहा हूं। हमने यहाँ पे कहा बेटा, समझिए गौर से, हमने बोला I had my lunch, I had my lunch. आप बताइए किस टेंस का वाक्य है? लड़का ने देखा हैड, सीधा अटैक किया कि सर हैड है ना, past perfect tense sir, past perfect tense sir. आप जरा सोचो भाई, परफेक्ट का मतलब क्या होता है? तुमने हैड देखा कर दिया परफेक्ट। अरे बेटा हैड का मतलब परफेक्ट नहीं होता मेरे बच्चे, ये हैड मतलब परफेक्ट नहीं है मेरे बाबू। ये तुम्हारा हैड है कहां वो चेक करो, वो चेक करो, मैं भी चेक कराता हूं आपको। ये देखो हैड कहां है, we to में। मैं इसको रेड कलर से करता हूं। ये देखो हैड दिखा आपको, हाईलाइट किया। अब कहो सर बगल में देखिए यहां भी हैड है, देखो बोर्ड पे। अब हैड we to भी है, हैड we three भी है सर। अब बताइए कि we three had है तो परफेक्ट हुआ कि नहीं सर? और we to मैं कहूंगा we to है तो सिंपल पास्ट हुआ कि नहीं सर? अब हो गया झगड़ा। अब आप प्रूफ करोगे कि we to है कि we three है। मैं वापिस आ रहा हूं, ये we three में भी हैड होता है, we to भी हैड होता है। अब इसको प्रूफ करूंगा कि भाई कौन वाला हैड है। आई हैड माई लंच, अगर मैं इसे we three मानता हूं, we three, तो परफेक्ट टेंस हुआ कि नहीं? नहीं होगा भाई, नहीं होगा। कैसे सर? We three तो है ही, we three होता है परफेक्ट टेंस। गलत कॉन्सेप्ट। We three perfect तब होगा जब उसके पहले helping verb होगा। यानी दो चीज और जान जाइए, यानी कि आप दो चीज जान लीजिए, यानी कि सब्जेक्ट प्लस, यही ना कहा था जी, हेल्प सब्जेक्ट प्लस, यही कहा था आपको जस्ट अभी कि subject plus auxiliary verb plus main verb plus other word, यानी Main verb है तभी है जब इसके पहले क्या helping verb है, और दो ही Main verb, यानी we three और we four, यानी we three और we four कभी अकेले नहीं आता। अगर किसी सेंटेंस में पहचानना हो तो we three पहचानना हो तो इसके पहले helping verb चाहिए ही चाहिए। बिना ऑक्सिलरी वर्ब के, बिना helping verb के we three या we four संभव नहीं है। यानी ये प्रूफ हो गया कि ये हैड we three नहीं है, ये हैड we to है। We to कैसे हुआ सर? क्योंकि we to अकेले आता है। चाहो तो लिख लो V one, V two, V five. क्या बोला हमने? मैं बोल रहा हूं देखिए V one, V two, V five अकेले आता है।
अकेले आता है। अकेले का मतलब क्या है सर? अकेले का मतलब होता है बेटा बिना ऑक्सिलरी वर्ब के आ सकता है, यानी कि V2 और V3, sorry V1, V2, V5, V1, V2, V5 बिना helping verb के भी आ सकता है। यानी जिस सेंटेंस में helping verb ना हो उस सेंटेंस में V1, V2, V5 आ सकता है। इसको लिख लिया। और अगर V3, V4 लाना हो तो helping verb देना मस्ट है, यानी V3 और V4 बिना helping verb के संभव नहीं है। इसका मतलब हुआ कि ये वाला हैड 100% तुम्हारा जो है V3 नहीं है, ये गलत हो गया। इसका मतलब हुआ कि ये वाला हैड 100% तुम्हारा सेकंड फॉर्म है। अब बताओ आई हैड माई लंच किस टेंस का हुआ? सिंपल पास्ट टेंस का हुआ। कुछ कुछ दिमाग में जा रहा है। एक सलाह देना चाहता हूं, अगर आपको डिटेल क्लास चाहिए बिल्कुल बेसिक से, तो अभी आप घर बैठे हैं, पूरा क्लास, ये वीडियो क्लास पूरा का पूरा आप ले लो, इस पे कॉल कर लो, चल रहा है वीडियो पे, व्हाट्सअप कर लो, और पूरा सिस्टमेटिक बड़ा बढ़िया से क्लास है। एक क्लास को दोबारा दोबारा देख के समझ लो, और पूरा जो है 8 महीने तक का वैरायटी होगा, जितना मन करे 8 महीने देखते रहो, पढ़ते रहो, जबरदस्त क्लास देने वाला हूँ, ठीक है। तो इसको आप पढ़ते रहिए और बढ़िया क्लास मिलेगा। व्हाट्सअप कर लो, कॉल कर लो, कोई दिक्कत हो तो, ठीक है। तो आई हैड माई लंच, ये सिंपल पास्ट टेंस का है। अब देखते हैं डिटेल इसको क्या करना है। अब देखो इसी को अगर मैं लिखूं, मैं पेन चेंज कर लेता हूं। हमने लिखा I had had my lunch, I had had my lunch. अब देखो बेटा हमने क्या लिखा, I had had my lunch, I had had my lunch. Teacher बोलेगा हैड हैड का यूज है। अरे इस दुनिया में हैड हैड कुछ होता ही नहीं है, क्यों पड़े हो टीचर के चक्कर में? ये हैड वैड दो नहीं होता कभी। अरे बेटा ये है helping verb, ये हो गया Main verb. अब हो गया Main verb का मतलब हो गया V3, तो V3 का मतलब हो गया पास्ट परफेक्ट टेंस, ये हो गया सिंपल पास्ट टेंस। तो खेल समझो अंग्रेजी का ना, ये वाला हैड helping verb, ये वाला हैड Main verb. इसका मतलब होता है हैड का मतलब रखना भी होता है, खाना भी होता है, पीना भी होता है। हैड एक मल्टी मॉडर्न यूज वर्ड है। यहाँ हैड के बदले में तुम चाहो तो एट कर सकते हो, इस हैड के बदले में टुक कर सकते हो, इस हैड के बदले में ईटन कर सकते हो, इस हैड के बदले में टेकन कर सकते हो। I had taken my lunch, I had eaten my lunch, I had had my lunch. चूंकि हैड हैड एक एडवांस तरीका हो गया, ईटन बोलना थोड़ा मॉडर्न नहीं है, लेकिन बोल देंगे तो किसी का औकात नहीं कि काट देगा। आई हैड टेकन थोड़ा चलेगा, I had taken my lunch ये थोड़ा एडवांस सा चलेगा, लेकिन आई हैड हैड और बढ़िया वर्ड है। तो इस तरह से अंग्रेजी थोड़ा परंपराएं बदलती रहती हैं, चेंज होता रहता है अकॉर्डिंग टू सिचुएशन। तो मुझे ये बताइए ये बात समझ में आया कि नहीं आया? आगे समझते हैं और बढ़िया से। तो ये हुआ सिंपल पास्ट टेंस, ये हुआ पास्ट परफेक्ट टेंस। हम पढ़ा रहे हैं आपको क्या, रोल ऑफ auxiliary verb. इसका मुद्दा थोड़ा सा और समझिए, मैं कुछ एग्जांपल दे रहा हूं। हमने बोला You are a student. देखिए गौर से, यहां फिर दिया हमने you are not a student, तीसरा दिया हमने you are going to Delhi, फिर दिया हमने you are not going to Delhi. ठीक है बच्चे, अब देखो यू तुम्हारा सब में सब्जेक्ट है, ठीक है। अब आर यहाँ पे देखो, समझो गौर से, ये जो ऊपर वाला दो आर है, समझिए यहाँ से, ये जो ऊपर में दो आर है इसे हम कहेंगे Main Verb, और जो नीचे में दो आर है इसे कहेंगे helping verb. क्यों सर? यहाँ पे गोइंग लगा हुआ है, तो गोइंग का हुआ Main Verb, एक सेंटेंस में दो Main Verb नहीं आ सकता, इसलिए इसका हो गया helping verb और इसका नाम हुआ क्या, Main Verb. यहाँ पे हो गया नाउन। यदि auxiliary verb के बाद नाउन का प्रयोग हो तो उसे हम कहते हैं Main Verb, और Main Verb हुआ तो टेंस का नाम, क्योंकि Main Verb जब भी आएगा तो टेंस आएगा ही आएगा, तो उसका टेंस हो जाएगा Simple Present Tense. क्यों सर? बोर्ड पे ध्यान दीजिए, देखो यहाँ पे आर लिखा है ना, आर मतलब क्या हुआ, वी वन, वी वन मतलब कौन सा टेंस, प्रेजेंट टेंस। यानी आपको ध्यान ये देना है बच्चा कि जो भी ये वी वन यहां से यहां तक आया है ये सबका सब Simple Present Tense का है। ऐसा नहीं कि आप हैव देख लो तो परफेक्ट बोल दो, I have a car, I have a pen, I have gone there, जो भी बोलोगे वो सब हो जाएगा Simple Present Tense. और यहां भी बोल दोगे ये सिंगुलर, वी फाइव मतलब क्या होता है सिंगुलर, और भी मतलब क्या होता है प्लूरल, तो ये भी प्रेजेंट और ये भी प्रेजेंट, ये हो गया पास्ट, ये हो गया परफेक्ट, ये हो गया कॉन्टिन्यूअस। इस तरह से रोल ऑफ auxiliary verb आप बेहतर कर सकते हैं। और यहाँ एग्जांपल देखिए, ये हो गया helping verb, ये हो गया Main Verb. यानी यदि auxiliary verb के बाद Main Verb ka prayog हो तो वो उसे हम helping verb कहते हैं, और यदि auxiliary verb के बाद नाउन का प्रयोग हो तो उसे हम Main Verb कहते हैं। यानी यहाँ पे कोई व्यक्ति आपसे पूछे, कोई व्यक्ति आपसे पूछे आर यू अ स्टूडेंट, और पूछे कहे कि यहाँ पे आर किस रोल में है, तो आप कह सकते हो कि यहाँ पे आर Main Verb के रोल में है, है ना। ही इज अ टीचर, कोई व्यक्ति पूछे कि इज क्या है, तो आपको बोलना पड़ेगा इज वहाँ पे Main Verb में है। और he is going to market, वहाँ पे इज क्या है, तो वहाँ पे इज auxiliary verb के रूप में है। जब auxiliary verb के बाद नाउन का प्रयोग हो और वह auxiliary verb मीनिंगफुल हो जाए तो उसे हम Main Verb कहते हैं। और यदि auxiliary verb के बाद नाउन का प्रयोग ना हो, वर्ब का प्रयोग हो, Main Verb का प्रयोग हो, तो उसे हम helping verb कहते हैं। आई होप ये दो बार समझ में आ गया होगा। फिर मैं यहाँ पे आपको हिंट कर देता हूँ, यह आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसको आप एक बार देख लीजिए और यही आपके थंबनेल में पड़ा रहेगा। इसको आप पढ़िए और बारीकी से इसको दोबारा देखिए, तिबारा देखिए, आपके लिए बड़ा आनंददायक पार्ट है और ये बड़ा मज़ेदार चीज़ है और आपको आनंद आएगा, मज़ा आएगा। एक एक कर सिस्टमेटिक देखिए आप इसको, एक अलग तरह का पोर्शन है, एक अलग तरह का थीम देकर आएगा और आपको समझने में आनंद आएगा, बेहतरीन लगेगा। इसको जरूर पढ़िए और दोबारा देखिए, इसको दोबारा देखिए, आपके लिए एक बेहतरीन है और इसको समझने का प्रयास कीजिए। और जो जिन बच्चों को दिक्कत हो वो पीछे वाला वीडियो देखिए फटाफट, आपको जो लिंक करने में अच्छा लगेगा। हम लोग पढ़ रहे हैं Simple Present Tense, राइट। फिर से मिलते हैं कल एक नए वीडियो में, एक नए अंदाज में, फिर से काम करते हैं। Thank you very much. आपका जरा कमेंट ले लूँ, क्या कर रहे हो आप सब लोग? आ, okay sir, Vikram, Rajesh take care, good night सारे बच्चों, गुड नाइट बच्चे, गुड नाइट। आप सब इतने मज़ेदार हो ना बेटा कि बिल्कुल लगता है मैं पढ़ाता ही रहूँ, पढ़ाता ही रहूँ। कभी कभी कुछ चीज़ें हो जाती है, लेकिन हमेशा मैं आपके लिए एक नए जोश में आता हूँ और आपके लिए नए जोश में आता रहूँगा। Good night sir, thank you so much, thank you very much सारे बच्चे को, thank you, thank you, thank you. मैं देखो जो पढ़ाता हूँ थोड़ा सा अलग पढ़ाता हूँ ताकि आपको कॉन्सेप्ट बन के आ जाए, और ये कॉन्सेप्ट बन के जब आ जाएगा तो आपके लिए बेहतरीन आइडिया रहेगा। Thank you very much, good night सबको, गुड नाइट, बाय बाय।